नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका सक्सेस टीवी में दोस्तों आज की इस भागदोड की दुनिया में इंसान अपने अंदर की शांती को कहीं भूल सा गया है ऐसे में भगवान बुद्ध की कही इन बातों को अगर आप अपने जीवन में अपना लेते हैं तो निश्ची थी आपको जीवन में आगे बढ़ने के साथ साथ कैसे अपने मन को शांत और स्थिर बनाए रखना है इसकी प्रेदना मिलेगी दो या तीन मिनट की इस वीडियो को पूरा देखने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि अच्छी बातों को सुनने के लिए वक्त निकालना हमें जीवन में और अच्छा करने में साहिता करता है दोस्तो भगवान बुद कैसे हैं की आप पूरे संसार में कहीं भी ऐसे व्यक्ति को खोज लें जो आपको आपसे ज़्यादा प्यार करता है आप पाएंगे कि जितना प्यार आप खुछ से कर सकते हैं उतना कोई और आपसे नहीं कर सकता हम अपनी सोच से ही निर्मित होते हैं जैसा हम सोचते हैं वैसे ही हम बन जाते हैं जब मन शुद होता है तो खुशिया परचाईं की तरह आपके साथ चलती है क्रोध करना एक कर्म खोईले को अपने हाथ में उठाकर दूसरे के उपर फेंकने के समान है जो पहले आपका ही हाथ जलाएगा जिस तरह एक मुंबती किलो से हजारों मुंबतीयों को जलाने पर भी उसकी रोशनी कम नहीं होती उसी तरह से एक दूसरे से खुशियां बाटने से भी खुशियां कम नहीं होती बल्कि बढ़ती ही है हजारों लड़ाईयां जीतने से अच्छा है कि आप खुखो जीतने, फिर वो जीत आप ही होगी जिसे कोई आप से छीन नहीं सकता, खुद पर विजय पाने वाला ही अजय कहलाता है स्वास्त सबसे बड़ा उपहार है, संतोष सबसे बड़ा धन है और पापादारी सबसे बड़ा पंदन है यह महत्व नहीं रखता कि तुम्हारा अतीप कितना कठिन था, तुम हमेशा दोबारा शुरुआत कर सकते हों तीन चीजे ज़्यादा देर तक छोपी नहीं रह सकती, सूरच, चंद्रमा और साथ्या उम्मीद है भगवान बुद्ध की यह बाते आपके जीवन में शांती और उनुस्ति लेकर आएं वीडियो पतल आए, शुब्सक्राइब, लाइक, कोमें जरुतना धरुआत